Hello friends, welcome to exam help Himachal Pradesh general knowledge series के दूसरे वीडियो में आपका स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं Topic हिमाचल प्रदेश में दर्रे Passes in Himachal pradesh को, और trick के माध्यम से याद करने वाले हैं कि कौन सा दर्रा हिमाचल प्रदेश की किस डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। इसके अलावा यदि आपने इस सीरीज के तहत पहले वीडियो को अभी तक वॉच नहीं किया है तो आप डायरेक्टली I section पर क्लिक करके इस पहले वीडियो को भी वॉच कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं आज के इस वीडियो के मेन Topic की, हिमाचल प्रदेश में दर्रे Passes in Himachal pradesh. स्थानीय भाषा में दर्रों को जोत या गल्लू के नाम से भी जाना जाता है। और यहाँ पर किस प्रकार से क्वेश्चन बनते हैं, यहाँ पर डायरेक्टली किसी दर्रे का नाम मेंशन किया जाएगा और ऑप्शन में दी जाएगी डिस्ट्रिक्ट के नेम, और डायरेक्टली आपसे पूछा जाएगा कि कौन सा दर्रा जो है किस डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। इसके अलावा दूसरे वे में भी ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आपसे पूछा जा सकता है कि कांगड़ा में कौन सा दर्रा स्थित है, और ऑप्शन में आपको चार दर्रों के नाम मेंशन किए जाएंगे। इस प्रकार से यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। और सबसे पहले है चंबा। चंबा डिस्ट्रिक्ट में कौन-कौन से दर्रे हैं? चंबा में है वसुधन दर्रा, सांच दर्रा और दराटी दर्रा। और इन दर्रों को याद करने के लिए आपको कौन सी trick यूज करनी है, इसके लिए trick है चंबा में एक बस दराटी नुमा मोड़ से गुजरते हुए शाम को पहुंचती है। चंबा में क्या है? चंबा में एक बस दराटी नुमा मोड़। दराटी अक्सर आपने देखी होगी, दराटी किस प्रकार से होती है, दराटी आगे से मुड़ी हुई होती है। इसी प्रकार से हिमाचल प्रदेश में अधिकतर रोड पर जो मोड़ होते हैं, जो कर्व होते हैं, वो भी दराटी की तरह मुड़े हुए होते हैं। इस प्रकार दराटी नुमा मोड़ से गुजरते हुए शाम को पहुंचती है। इस प्रकार से बस शब्द से आप इंटरकनेक्ट करके वसुधन दर्रा को याद रख सकते हो और दराटी नुमा मोड़, दराटी शब्द से आप डायरेक्टली याद रख सकते हो दराटी दर्रे को। चंबा में एक बस दराटी नुमा मोड़ से गुजरते हुए शाम को पहुंचती है। और शाम शब्द से आप किस प्रकार से सांच दर्रे को याद रख सकते हो, सांच और पहाड़ी भाषा में हम शाम को बोलते हैं सांझ, और सांझ से मिलता जुलता शब्द है सांच। इस प्रकार से आप सांच दर्रे को याद रख सकते हो शाम सांझ शब्द से, सांझ सांच, सांच दर्रा। नेक्स्ट है कांगड़ा चंबा। कांगड़ा और चंबा डिस्ट्रिक्ट में कौन कौन से दर्रे हैं? इनके नाम है भीम दसुतड़ी दर्रा, चोरी दर्रा, जालसू जोत। और इनको याद रखने के लिए क्या trick है, भीम नामक एक व्यक्ति है, वो क्या करता है, वो प्यास की वजह से जल की चोरी करता है। भीम नामक एक व्यक्ति है, वो प्यास की वजह से जल की चोरी करता है। भीम शब्द से आप डायरेक्टली इंटरकनेक्ट करके भीम दसुतड़ी जोत को याद रख सकते हो। और वो क्या करता है, वो प्यास की वजह से जल की चोरी करता है। और जल शब्द से आप इंटरकनेक्ट करके याद रख सकते हो जालसू जोत, जल, जालसू जोत।
प्यास की वजह से वो जल की चोरी करता है और चोरी शब्द से आप याद रख सकते हो चौरी दर्रा। इस प्रकार से कांगड़ा चंबा में तीन दर्रे हैं, भीम दसुतड़ी, चोरी दर्रा, जालसू जोत। नेक्स्ट है कांगड़ा भरमौर। कांगड़ा और भरमौर में मुख्य तौर पर दर्रे हैं इंद्रहार दर्रा और सिंघोर दर्रा। इन दर्रों को याद रखने के लिए कौन सी ट्रिक है? इंद्र जो कि एक देवता है, उनका क्या होता है, उनका एक सिंह के साथ घोर युद्ध होता है और उसमें इंद्र हार जाता है। इंद्र का एक सिंह के साथ घोर युद्ध होता है और उसमें इंद्र हार जाता है। यहां पर आप इंद्र हार से डायरेक्टली याद रख सकते हो इंद्रहार दर्रे को। और इंद्र देवता का एक सिंह के साथ घोर युद्ध होता है, सिंह के साथ घोर, सिंह शब्द और घोर शब्द को मिलाने पर बन जाएगा सिंघोर और यहां से आप याद रख सकते हो सिंघोर दर्रा। नेक्स्ट है कुल्लू। कुल्लू में कौन कौन से दर्रे हैं? कुल्लू में है चंद्र खेरनी गल्लू, तैंती गल्लू, खौली जोत। और इन तीनों को याद रखने के लिए कौन सी ट्रिक आपको यूज करनी है? चंद्र नामक एक सरदार है, वो क्या करता है, वो अपने तैतीस साथियों को चेतावनी देते हुए बोलता है कि यदि तुम इस बार भी खाली हाथ लौटे तो तुम्हारी खैर नहीं। चंद्र नामक एक सरदार अपने तैतीस साथियों को चेतावनी देते हुए बोलता है कि यदि तुम इस बार खाली हाथ लौटे तो तुम्हारी खैर नहीं। यहां पर आप चंद्र और खैर शब्द को ऐड करके बना सकते हो चंद्र खैर, और इस शब्द से आप याद रख सकते हो चंद्र खैरनी गलू को। नेक्स्ट है तैतीस साथियों को चेतावनी देते हुए, तैतीस शब्द से आप याद रख सकते हो तैंती गलू। चंद्र नामक सरदार अपने तैतीस साथियों को चेतावनी देते हुए बोलता है कि यदि तुम इस बार खाली हाथ लौटे। अब यहां पर आप खाली शब्द को इंटरकनेक्ट करके याद रख सकते हो खौली जोत, खाली हाथ खौली जोत। नेक्स्ट है लाहौल और भरमौर। लाहौल और भरमौर में है जलोरी जोत, छोबू दर्रा, कुंगती दर्रा। और इनको याद रखने के लिए आपको कौन सी ट्रिक यूज करनी है? एक स्कूल में एक छात्र जो क्या करता है, वो जल पीकर अपनी पूरी गति के साथ कूदता है। एक स्कूल में एक छात्र जल पीकर अपनी पूरी गति के साथ कूदता है। छात्र शब्द से आप याद रख सकते हो छोबू दर्रा, छोबू छात्र। और वो क्या करता है, वह जल पीकर अपनी पूरी गति के साथ कूदता है। और जल शब्द से आप याद रख सकते हो जलोरी जोत, जल जलोरी जोत। नेक्स्ट, कुगति को याद रखने के लिए आपको क्या करना है, एक स्कूल में एक छात्र जल पीकर अपनी पूरी गति के साथ कूदता है। कूदता शब्द का पहला अक्षर है कू, अपनी पूरी गति, कू और गति को मिलाने पर बनेगा कुगति। और यहां से आप याद रख सकते हो कुंगति दर्रा।
नेक्स्ट और फोर्थ दर्रा लाहौल और भरमौर में है दुगी जोत। इसको याद रखने के लिए आपको क्या करना है, इसको याद रखने के लिए कूदता शब्द का दूसरा अक्षर है दो। दो और गति को हम जोड़ेंगे तो ये बनेगा दगति, और यहां पर इससे मिलता जुलता शब्द है दुगी, दगति दुगी जोत। नेक्स्ट है लाहौल स्पीति। लाहौल स्पीति में दर्रे हैं कुंजुमला और ललूनी जोत। और इसको याद रखने के लिए कौन सी ट्रिक है, कुंजुम नामक का लड़का है और वो क्या बोलता है, वह बोलता है मैं लल्लू यानी मूर्ख नहीं हूं। कुंजुम नामक का लड़का बोलता है कि वह लल्लू नहीं है। तो यहां से डायरेक्टली आप कुंजुम से याद रख सकते हो कुंजुमला दर्रा। वह बोलता है कि मैं लल्लू नहीं हूं, और लल्लू शब्द से आप याद रख सकते हो लल्लूनी जोत। नेक्स्ट है स्पीति कुल्लू। स्पीति और कुल्लू में है हमटा दर्रा और पीन पार्वती। इनको याद रखने के लिए ट्रिक क्या है, हम सभी जो क्या करते हैं, हम सभी पार्वती माता की पूजा करते हैं। हम शब्द से आप याद रख सकते हो हमटा दर्रा, और पार्वती शब्द से आप याद रख सकते हो पीन पार्वती। नेक्स्ट है मंडी कुल्लू। मंडी कुल्लू में मुख्य तौर पर कौन सा दर्रा है, दुलची दर्रा। और इसको याद रखने के लिए आपको कौन सी ट्रिक यूज करनी है, देखिए मंडी और कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में मुख्य तौर पर सेब के बगीचे हैं और इन बगीचों में सेब के साथ साथ लीची की पैदावार की जाती है। और यहाँ पर आप लीची शब्द से इंटरकनेक्ट करके दुलच्ची दर्रे को याद रख सकते हो, दुलच्ची लीची। इसी प्रकार से कांगड़ा में दर्रा है मकोड़ी जोत। और यहाँ पर इसको याद रखने के लिए आपको क्या याद रखना है, कांगड़ा में पहला अक्षर है क और लास्ट अक्षर है डॉ, और मकोड़ी जोत में भी यहाँ पर क और डॉ दोनों अक्षर यहाँ पर दिए गए हैं। मकोड़ी जोत कांगड़ा, क और डॉ का इस्तेमाल किया गया है मकोड़ी में, और कांगड़ा में भी क पहले और लास्ट में डॉ का यूज किया गया है। इसके अलावा परांगला दर्रा हिमाचल प्रदेश का सबसे ऊंचा दर्रा है जो कि लाहौल को लद्दाख से जोड़ता है। ये थी फुल जानकारी की हिमाचल प्रदेश की किस डिस्ट्रिक्ट में कौन सा दर्रा स्थित है और आप किस प्रकार से याद रख सकते हो ट्रिक के माध्यम से। इसके अलावा यदि आप एचएस और एलाइड के एग्जामिनेशन पर अपीयर होने वाले हो तो आपको इसके अलावा इनकी एलिवेशन भी मालूम होनी चाहिए, और आप एलिवेशन के लिए इस लेक्चर के फुल पीडीएफ को वॉच कर सकते हो और ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा Exam help के ऑफिशियल फेसबुक पेज पर, और इस पेज का लिंक दिया गया है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। इसी प्रकार की रेगुलर वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन जरूर से प्रेस कर लें ताकि जब भी कोई नया वीडियो इस चैनल पर अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत से मिल पाए। Thanks for watching. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।